Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ्त में मिल सके। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम Oflomac M Forte Suspension का फुल रिव्यू करेंगे। अगर इस Oflomac M Forte Suspension के बारे में टोटल जानकारी चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो पे लास्ट तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि सामने आपको ये प्लास्टिक का बॉटल दिख रहा है, जो कि ये 30 एम एल का बॉटल है और जिसका प्राइस मात्र सत्ताईस रुपये सत्तर पैसे है। और ये इसके Company पे हम गौर करेंगे। ये देखिए, ये Macleods Pharma का है, जो कि Macleods Pharma बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की दवा मार्केट में लॉन्च करती है। और ये Oflomac M Forte काफ़ी पुराना इसका ब्रांड है और इस पे डॉक्टर लोग बहुत ही ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। इसके Compostion पे भी हम नज़र डालेंगे। देखिए, इसमें एच फाइव एम एल कंटेंट्स दिया हुआ है, Ofloxacin सौ एम जी दिया हुआ है और Metronidazole बेंजुएट दो सौ एम जी दिया हुआ है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि Oflomac एम प्लेन था, जबकि मैं ये वीडियो जो बना रहा हूँ ये Oflomac M Forte यानी कि डबल स्ट्रेंज वाला ये है, यानी कि इसमें दु-, दुगुना जो साल्ट है उसकी ताकत दुगुना बढ़ा दी गई है। जैसे कि इसमें Ofloxacin उसमें 50 था, इसमें 100 दिया हुआ है और Metronidazole इसमें 200 दिया हुआ है, उसमें 100 एम जी था। तो यानी कि डबल स्ट्रेंज का ये मैं जो बता रहा हूँ Oflomac M Forte है। और इसके वार्निंग पे भी गौर करेंगे। देखिए ये शेड्यूल एच ड्रग है, इसे आप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर यूज़ नहीं कर सकते हैं। चलिए इसके यूज़ के बारे में जानते हैं। ये देखिए, एंटी डायरियल इन्फेक्शन में इसका रिस्पांस एक्सीलेंट है। ये एक एंटीबायोटिक है और किसी भी एंटीबायोटिक का काम anti diarrhoeal infection, anti bacterial infection को दूर करने में ही उसका काम होता है। और जैसे कि अगर आपके बेबी को डायरिया वगैरह हो जाए या पेट में और कोई इन्फेक्शन हो जाए तो उन कंडीशन में डॉक्टर लोग इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। और डायरिया होने में क्या प्रॉब्लम होती है? डायरिया होने में ये होता है कि आपके बच्चे को दिन भर में 8 से 10 बार दस्त होता है, वो भी पतला पानी की तरह, और वो धीरे-धीरे इतना ज़्यादा दस्त करने लगता है जिससे वो पानी डिहाइड्रेशन में चला जाता है बच्चा और उसको, उसको पानी की कमी हो जाती है। तो उन कंडीशन में अगर हम कोई आ, अच्छी एंटीबायोटिक नहीं देंगे, यानी कि एंटी डायरियल इन्फेक्शन के लिए कोई अच्छी एंटीबायोटिक नहीं देंगे, तब तक उसका दस्त ठीक नहीं होता।
इसके दो चार ही खुराक पिलाने पे बच्चे को रिलीफ मिल जाती है और उसका दस्त जो है धीरे धीरे करके कम हो जाता है। और भी जगह इसका इस्तेमाल है, जैसे कि अगर मूत्र संक्रमण आपके बेबी को यानी कि बच्चे को हो जाए, यानी कि यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन जिसे बोला जाता है, अगर यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन हो जाए तो यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन क्या होता है इसके बारे में पहले हम जानते हैं। जैसे कि यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन में ये होता है कि आपके बच्चे को पेशाब रुक रुक के होती है, पेशाब में खून भी आता है और पस वगैरह भी आता है, या पेशाब के रास्ते पे खुजली स्टार्ट होना चालू हो जाता है, या पेशाब करते समय दर्द या जलन बहुत ज़्यादा होता है, ये सब यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन है। अगर इस तरह की भी प्रॉब्लम होती है तो डॉक्टर लोग इस Oflomac M Forte Suspension का प्रिस्क्रिप्शन करते हैं अपने पेशेंट पे। और भी जगह इसका इस्तेमाल है, जैसे कि अगर मान लीजिए कि आपके बेबी को दांत में कोई इन्फेक्शन हो जाए, यानी कि मसूड़े में सूजन या ब्लड वगैरह निकले या पस वगैरह निकले, तो उन कंडीशन में भी इसे Oflomac M Forte को डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करते हैं अपने मरीज़ के लिए। और जैसे कि मान लीजिए कान में भी इन्फेक्शन हो जाए तो उन कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल है, या स्किन से संबंधित कोई इन्फेक्शन हो जाए, यानी कि त्वचा संक्रमण जिसे बोलते हैं, उन कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल है। आ, या आपके बेबी को आँखों में कोई इन्फेक्शन हो जाए तो उसको भी दूर करने में इसका इस्तेमाल एक्सलेंट है। आ, जानते हैं इसका डोज, इसका डोज जो है, अगर मान लीजिए कि आपका बेबी टेन के जी का है तो उसे फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। अगर मान लीजिए कि दस किलो से ऊपर का है तो छः एम एल दे देंगे दिन भर में तीन बार, खाना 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 खिलाने के बाद ताज़े पानी से देना रहता है। और ये काफ़ी एक्सलेंट है। जैसे कि मान लीजिए कि और भी एंटी डायरियल एंटीबायोटिक आते हैं, जैसे कि Ofloxacin ऑर्निडाज़ोल, जैसे कि जेनफ्लॉक्स ओजेड आता है, उसका टेस्ट काफ़ी गड़ कड़वा होता है, बच्चे उसे ईजिली नहीं पी पाते हैं। जबकि ओफ्लो एम Oflomac M Forte के फोर्ट सस्पेंशन के टेस्ट के बारे में बात करेंगे, इसका टेस्ट जो है एक्सलेंट है, बच्चे आसानी से पी लेते हैं, थोड़ा सा भी बिटरनेस नहीं है, कड़वापन नहीं है, और क्वालिटी भी इसकी एक्सलेंट है। और और यानी कि ये एंटीबायोटिक है और ज़्यादातर इसका आ, रोल दस्त या खूनी पेचिस वगैरह हो जाए या सफ़ेद पेचिस आपके बच्चे को पकड़ ले तो उन कंडीशन में डॉक्टर लोग इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसे आप अपने इमरजेंसी फर्स्ट एड बॉक्स में भी रख सकते हैं, क्योंकि बच्चों का पेट कभी भी गड़बड़ हो सकता है, तो उन कंडीशन में अगर अगर आपके पास रहेगा तो आप पिला सकते हैं।
अगर इस Oflomac M Forte Suspension के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट कर सकते हैं। इसके Side Effect के बारे में भी बात करेंगे। इसका जो Side Effect है जैसे कि इसके पिलाने पे कभी कभी बच्चों पे देखा जाता है, जो कि बहुत ही कॉमन Side Effect है, बहुत कम बच्चों पे देखा जाता है। जैसे कि एलर्जी की शिकायत हो जाना, लाल लाल चकत्ते पड़ जाना या खुजली स्टार्ट हो जाना या मति भ्रम की समस्या होना या <coughs> मिचली आना या पेट में दर्द की शिकायत होना, ये सब इस तरह के Side Effect हैं। अगर इस तरह के Side Effect दिखे तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से मिलें और अपने Side Effect, अपने बच्चे के Side Effect के बारे में बताएं। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।